नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। चंदा मामा के अंगने में रात होने वाली है, बस कुछ घंटे और बचे हैं। और उधर जो lander vikram है वो ऐसा सो गया है कि कोई संकेत ही नहीं दे रहा है, यानी गहरी नींद में है। दरअसल उसकी हार्ड लैंडिंग हुई थी, जिसकी वजह से माना यह जा रहा है कि उसको काफ़ी डैमेज हुआ है। और यही वजह है कि चाहे इसरो ने जितने भी अपने उसको मैसेज भेजे, किसी को उसने रिस्पॉन्ड नहीं किया, यानी कि उसके सेंसर्स और जो भी उसमें इक्विपमेंट्स लगे हैं, यहाँ से जो कमांड दिया जा रहा है उसे पकड़ नहीं रहे हैं। पूरा जो पृथ्वी पे जो चौदह दिन होता है वहाँ पे एक दिन के बराबर होता है और ठीक इसी तरह से रात का साइकिल होता है। तो जो पूरा का पूरा एक्सपेरिमेंट किया गया था या Chandrayaan 2 को भेजा गया था, ये चौदह दिन का साइकिल बना के भेजा गया था। वो यदि सॉफ्ट लैंडिंग हो गई होती और जो अपना रोवर है प्रज्ञान, यदि वो निकल करके और चंद्रमा की सतह पे चला होता तो इसी चौदह दिन में उसको यात्रा तय करनी थी और तस्वीरें भेजनी थी कि वहाँ पे क्या-क्या चीज़ें हैं। लेकिन दुर्भाग्य से अफसोस है कि ऐसा हो न सका। अब क्या विकल्प बचा है? जो इसरो ने लास्ट ट्वीट किया है उसमें उसने यही बताया है कि orbiter अपना काम कर रहा है। रही बात lander vikram की, तो जो भी डाटा मिले हैं उसका एनालिसिस किया जा रहा है, जो हमारे एक्सपर्ट्स हैं वो देख रहे हैं। उधर खबर ये भी है कि जो NASA है उसका जो एलआरओ था वहाँ पे जो चक्कर लगा रहा है, उसने कुछ तस्वीरें ली है, लेकिन कुछ छाया युक्त तस्वीरें आई हैं जिसका कि वो अपने हिसाब से जो उसके एक्सपर्ट्स हैं वो एनालिसिस कर रहे हैं। अभी तक कोई कंक्रीट जानकारी नहीं मिली है। कहा यह जा रहा है कि एक प्रोजेक्ट साइंटिस्ट के हवाले से जो मीडिया में खबरें आई है कि NASA के lunar reconnaissance orbiter यानी जिसको एलआरओ बोलते हैं, उसने अंतरिक्ष यान से चंद्रमा के अनछुए दक्षिणी ध्रुव के पास वहां से गुजरने के दौरान कई तस्वीरें ली, जहां से विक्रम ने उतरने का प्रयास किया था। एलआरओ के deputy project scientist John Keller ने NASA का बयान साझा किया, जिसमें इस बात की पुष्टि की गई है कि orbiter के कैमरे ने तस्वीरें ली है। बयान में कैली के हवाले से कहा गया है कि एलआरओ टीम इस नई इन नई तस्वीरों का विश्लेषण करेगी और पहले की तस्वीरों से उनकी तुलना कर यह देखेगी कि क्या lander नज़र आ रहा है। तो यानी कि उनके NASA के पास भी जो तस्वीरें कैद हुई है उसमें अभी तुरंत किसी नतीजे पर नहीं पहुंचा जा सका है। दरअसल हुआ क्या था कि चंद्रमा पर शाम का समय था जब orbiter वहां से गुजरा था। इसका मतलब है कि इलाके का ज़्यादातर हिस्सा जो है पिक्चर में कैद हुआ होगा, यानी कि जब एलआरओ गुजरा है उसकी ये बात हो रही है। आपको बता दें कि छः बटे सात यानी कि छः सितंबर और सात सितंबर की रात को आ, जो विक्रम है वो वहाँ पे उतर रहा था, लेकिन इस दौरान जो है 2.1 किलोमीटर की दूरी से उसका इसरो से संपर्क टूट गया था। आ, उसके बाद से लगातार कोशिश की जाती रही उससे संपर्क करने के, लेकिन संपर्क नहीं हो पाया। आ, जो orbiter है उसने ज़रूर जो है एक दिन बाद तस्वीरें लेकर के भेजी थी कि किस तरह से विक्रम वहाँ पे पड़ा हुआ है। उसके बाद थोड़ी उम्मीद जगी थी कि यहाँ से कमांड दिया जाएगा तो शायद वो कुछ काम कर जाए, वहाँ से मैसेज भेजे। आ, आ, उसके बाद NASA से भी मदद मांगी गई और NASA ने मदद करने की ये कोशिश की कि जो उसका एलआरओ है, यानी कि उसका जो एक तरह से कह सकते हैं कि orbiter है जो चक्कर वहाँ पे लगा रहा है वो काफ़ी नज़दीक है। हमारा orbiter 126 किलोमीटर 125 किलोमीटर की ऊंचाई पर चक्कर लगा रहा है, जबकि उनका काफ़ी orbiter नज़दीक है। तो ये माना गया कि वो शायद अच्छी तस्वीरें ले लेगा थ्री डी के मदद से और शायद कुछ उसमें हो जाए। तो इस उम्मीद से NASA की भी मदद ली गई। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि दूसरी बार जब NASA के एलआरओ ने वहाँ से जो तस्वीरें ली है वो छायायुक्त है, उसका विश्लेषण किया जा रहा है। यही बात इसरो भी कह रहा है। हो सकता है कि इसरो और NASA में इसको लेकर के काफ़ी कोऑर्डिनेशन चल रहा हो कि कैसे किसी नतीजे पे पहुंचा जाए कि अब कुछ हो सकता है कि नहीं हो सकता है, क्योंकि फिर वो लंबी रात लंबे दिन का चक्कर पड़ेगा। तो यदि इसमें कुछ विश्लेषण में नहीं निकला तो उसके बाद जो है सक्सेस होने की गुंजाइश कम हो जाती है। देखते हैं आगे क्या होता है, साइंटिस्ट लगे हुए हैं, जो भी अपडेट होगा हम आपको अपडेट कराएंगे। आप देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।